कौन कहता है आसमां में सुराख नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi न्यूज नेटवर्क। मेरा नाम है अनुराग गुप्ता। साल 2003 में टीवी के पर्दे से शुरुआत करने वाली स्मृति ईरानी की स्मृति में आज भी वो यादें हैं जब उन्होंने भारतीय जनता पार्टी की सदस्यता ग्रहण की थी। क्योंकि सास भी कभी बहू थी, टीवी धारावाहिक में तुलसी का किरदार निभाने वाली स्मृति के मन में अमेठी का सपना उस समय जगा जब नरेंद्र मोदी को भारतीय जनता पार्टी द्वारा प्रधानमंत्री पद के लिए आगे बढ़ाया गया। साल 2003 में भाजपा के कद्दावर नेता और पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के बेहद करीबी, करीबियों में से एक प्रमोद महाजन के कहने पर स्मृति को भाजपा में शामिल किया गया और 2004 में कांग्रेस के दिग्गज नेता kapil sibal के खिलाफ चांदनी चौक से मुकाबला करने मैदान में उतार दिया गया। यह वो दौर था जब अंधेरा छटेगा, सूरज निकलेगा और कमल खिलेगा का शोर चारों ओर सुनाई दे रहा था। लोकसभा चुनावों में मात खाने के बाद भी स्मृति ने लोगों के प्रति अपनी विनम्रता को कभी मन में कभी भी कम होने नहीं दिया। साल 2014 में कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी के हाथों एक लाख से अधिक मतों से हार के बावजूद उनका स्नेह कभी भी अमेठी के प्रति कम नहीं हुआ। हालांकि उस वर्ष स्मृति ईरानी की डिग्री को लेकर काफी विवाद हुआ था, जिसके बाद उन्होंने साल उन्नीस सौ चौरानवे में दिल्ली विश्वविद्यालय से स्नातक की डिग्री प्राप्त करने का दावा भी किया। स्मृति ईरानी को अमेठी से मिली हार के बावजूद भाजपा ने गुजरात से राज्यसभा भेजकर नरेंद्र मोदी सरकार में मानव संसाधन विकास मंत्री बनाया और बाद में वह सूचना प्रसारण और फिर कपड़ा मंत्री रही। ईरानी को उनकी शैक्षणिक योग्यता को लेकर या बतौर मंत्री कार्यकाल में कई विवादों का सामना करना पड़ा। अब एक नजर 2019 के आम चुनावों पर। गांधी परिवार के गढ़ में घुसकर स्मृति ईरानी ने राहुल गांधी को पचपन हजार एक सौ बीस मतों के अंतर से हराया। जीत मिलने के तुरंत बाद ही उन्होंने दुष्यंत कुमार की पंक्तियों को ट्वीट करते हुए लिखा, कौन कहता है आसमां में सुराख नहीं हो सकता। अगर हम दुष्यंत कुमार की इन पंक्तियों को पूरा करें तो आएगा कि कौन कहता है आसमां में सुराख नहीं हो सकता, एक पत्थर तो तबीयत से उछालो यारो। स्मृति ने राहुल को हराकर गांधी परिवार की प्रतिष्ठा पर सुराख तो जरूर कर दिया है। अगर हम आंकड़ों पर गौर करें तो कांग्रेस ने अमेठी में सत्रह बार लोकसभा चुनाव और दो उपचुनाव लड़ा और इन चुनावों में उन्हें सोलह बार जीत मिली।
इस चुनाव में सबसे ज्यादा किसी के साथ अगर स्मृति ईरानी का वाक युद्ध हुआ है तो वह सिर्फ और सिर्फ Priyanka Gandhi Vadra थी, क्योंकि इस दौरान आरोप प्रत्यारोप की राजनीति भी काफी हुई। प्रियंका ने उन पर तो राहुल का अपमान करने के लिए जूते बंटवाने का भी आरोप लगा दिया और कहा कि कांग्रेस अध्यक्ष की लोकसभा सीट के मतदाता भिखारी नहीं है। लेकिन जिस तरीके से नतीजे सामने आए वो यह दर्शा रहे हैं कि वो राहुल गांधी से खुश नहीं थे। ऊपर से राहुल ने अपने लोगों को वक्त भी नहीं दिया। सबसे दिलचस्प आंकड़ा तो यह है कि राहुल गांधी के सांसद रहते हुए यहां पर rajiv gandhi द्वारा शुरू कराई गई परियोजनाएं और कार्यक्रम भी बंद होने लगे थे और धीरे-धीरे हजारों की संख्या में लोगों के रोजगार पर भी इसका असर पड़ा था, जिसकी वजह से यहां से लोग पलायन करना शुरू कर दिए थे। हालांकि राहुल गांधी उसी वक्त हार गए थे जब अमेठी के अंतर्गत आने वाली पांच विधानसभा सीटों में से चार पर भाजपा ने कब्जा कर लिया था। अब स्मृति के सामने आखिर चुनौतियां क्या हैं, इस पर भी थोड़ा गौर कर लेते हैं, क्योंकि स्मृति के सामने गांधी परिवार के गढ़ को भाजपा का गढ़ बनाने की चुनौती होगी और ऐसा तभी मुमकिन है जब स्मृति यहां के लोगों को मुख्य धारा मिलाकर पलायन जैसी समस्याओं को खत्म कर देगी। हालांकि स्मृति को ऐसा करने में कोई भी परेशानी नहीं होगी, क्योंकि साल 2014 से लेकर 2019 तक अमेठी में बहुत वक्त गुजारा है स्मृति ईरानी ने और वहां के लोगों से जुड़ भी गई हैं। अब तो रोजगार पैदा करने के साथ-साथ बिजली, पानी की समस्या पर और सड़क जैसी समस्याओं का निपटारा उन्हें करना पड़ेगा। आजाद भारत की अगर हम बात करें तो आज भी लोग रोटी, कपड़ा और मकान के लिए जूझ रहे हैं। आज वो दौर है जब प्रचंड बहुमत के साथ एक बार फिर से केंद्र में मोदी सरकार की वापसी होगी और जो खबरें हैं उसके मुताबिक 30 मई को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शपथ लेंगे। हालांकि आज उन्होंने राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के साथ मुलाकात की है और ऐसी सूत्रों के हवाले से ऐसी बात भी कही गई है कि आज वो अपने इस्तीफा भी पेश करेंगे। अगर आप इस वीडियो को फेसबुक पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करिए, ट्विटर इंस्टाग्राम में आप हमें फॉलो कर सकते हैं। इसके अतिरिक्त यूट्यूब चैनल पर बने रहिए और देश दुनिया की तमाम खबरों का आनंद लीजिए। मेरा नाम था अनुराग गुप्ता, कैमरा पर्सन राजेश के साथ मैं आपसे लेता हूं विदा। कल होगी आपसे दोबारा मुलाकात किसी अन्य मुद्दे के साथ। तब तक देखते रहिए Prabhasakshi.com। अबे काट देना लाश का, ये खुराक वाला कर दिया।